नमस्कार, NMF News पर आप सभी का बहुत स्वागत। मैं हूं आपके साथ ABHISHEK PUNDIR। वोटों के लिए राजनीतिक पार्टियां किसी भी स्तर पर सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं जाती, बल्कि बाहर विदेशों का भी यही हाल है। राजनीतिक पार्टियों का ही सब कुछ किया जा रहा है। बांग्लादेश में जो कुछ हुआ, कनाडा की आज हम बात करेंगे, जहां ट्रूडो की सरकार है और वो लगातार भारत सरकार पर यह आरोप लगा रहे हैं कि hardeep singh nijjar, जिसकी 2022 में हत्या की गई, वो हत्या उसमें भारत का हाथ था, भारत के बड़े अधिकारियों का हाथ था। चौदह अक्टूबर के दिन washington post में एक खबर छपती है और उस खबर में भारत के विदेश मंत्री डोभाल साहब का नाम था और भारत के गृह मंत्री amit shah का नाम इस रिपोर्ट में शामिल था। और इस रिपोर्ट में कहा गया कि इन दोनों के कहने पर ही ये hardeep singh nijjar की जो हत्या की गई वो इन दोनों के कहने पर ही की गई थी। लेकिन असल हकीकत इसकी क्या थी वो अब निकलकर सामने आई है, जब कनाडा के ही एनएसए और कनाडा के ही विदेश मामलों की उप उप जो मंत्री हैं उन्होंने जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जब उन्होंने अपने देश में एक बातचीत इस मामले की चल रही थी, तब उन्होंने कहा कि ये जो सब कुछ था, ये nijjar की हत्या हुई या फिर रिपुदमन मलिक की हत्या हुई, इसमें भारत का कोई हाथ नहीं था। हालांकि ट्रूडो खुद, पहले तो ट्रूडो ने कहा था कि इसमें भारत सरकार का हाथ है, लेकिन ट्रूडो ट्रूडो ने यह भी कहा था कि उनके पास बहुत सारे सबूत हैं, लेकिन उसके बाद ट्रूडो ने खुद माना था कि उनके पास ऐसे कोई सबूत नहीं है जिसमें भारत सरकार की संलिप्तता nijjar के मामले में बनती हो। लेकिन अब आ, कनाडा के जो एनएसए हैं उन्होंने और कनाडा की जो विदेश मामलों की उप मंत्री हैं, विदेश मंत्री हैं, उन्होंने इस बात को मान लिया है कि उनके कहने पर भारत के गृह मंत्री amit shah का और भारत के एनएसए अजीत डोभाल का नाम washington post की उस रिपोर्ट में शामिल करवाया गया था। उनकी तरफ से कहा गया कि जो एक रिपोर्टर है, जो एक पत्रकार थे, वो लगातार जो भारत और कनाडा के जो मामले को कवर कर रहे थे, hardeep singh nijjar के मामले को कवर कर रहे थे, उनका एक दिन एक फोन आया और उस फोन पे उन्होंने कहा कि क्या भारत के गृह मंत्री amit shah का इसमें कोई हाथ है। तब उन्होंने कहा कि हाँ, इसमें amit shah का हाथ है, बाकी और कोई बात नहीं की गई। तो अब आप देख सकते हैं कि ट्रूडो सरकार वोटों की राजनीति करने के लिए किस हद तक गिर सकती है। वोटों की राजनीति करने के लिए क्यों, वो मैं कह रहा हूं, वो भी आप समझ लीजिए। कनाडा में एक सिख समर्थित पार्टी है जिसका नाम है न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी। जगमीत सिंह इसके अध्यक्ष हैं। उनके पास 24 सांसद हैं। इन 24 सांसदों के समर्थन से ही ट्रूडो की सरकार चल रही थी, लेकिन जैसे ही hardeep singh nijjar का मामला आया, उसके बाद बहुत सारी चीजें हुई, तो जगमीत सिंह ने जगमीत सिंह को या फिर जो सिख वोटर है कनाडा में, उसे ही खुश करने के लिए सिर्फ ये ट्रूडो की तरफ से ये पूरा गेम प्लान किया गया था। लेकिन अभी पिछले ही दिनों ट्रूडो सरकार से उन्होंने अपना समर्थन वापस कर लिया। हालांकि एक और वहां पार्टी है जिसके चौंतीस सांसद हैं, उसने ट्रूडो को समर्थन दिया और उसके बाद ट्रूडो की सरकार फिलहाल चल रही है। तो जो जगमीत सिंह ने अपना समर्थन वापस लिया है, अब ट्रूडो ये चाहते हैं कि जगमीत सिंह के पास जो वोटर हैं, जो सिख वोटर हैं, उन्हें वो अपनी तरफ खींच ले। अपनी तरफ कैसे खींच ले? वो लगातार भारत सरकार पर खालिस्तान समर्थित वहां बहुत सारे लोग रहते हैं, उस पार्टी में भी बहुत सारे लोग जो ऐसे हैं जो खालिस्तान का समर्थन करते हैं। अब ट्रूडो ऐसा चाहते हैं कि वो भारत सरकार पर इस तरीके के एलिगेशन लगाकर, आरोप लगाकर, वो जो खालिस्तानी समर्थक समर्थित समर्थक जो वोटर हैं उन्हें अपने पाले में खींच ले। आने वाले चुनाव में जो दो हज़ार पच्चीस में होना है उसमें वो जीत हासिल कर लें, क्योंकि उन्हीं की पार्टी के तकरीबन तकरीबन दो दर्जन, मा, माफ कीजिएगा डेढ़ दर्जन सांसदों ने एक मोर्चा खोल दिया था ट्रूडो के खिलाफ और कहा था कि ट्रूडो आप 28 अक्टूबर तक अपना इस्तीफा सौंप दीजिए। हालांकि अभी तक उन्होंने इस्तीफा नहीं सोचा है। तो ट्रूडो के इस कदम से कहीं ना कहीं ट्रूडो खुद घिर गए हैं, ट्रूडो कहीं ना कहीं अब फंस चुके हैं। उन्हीं की पार्टी के जो सांसद हैं वो लगातार उन्हीं के खिलाफ अब मोर्चा खोले हुए हैं, जिससे कि ट्रूडो अब बहुत ज्यादा परेशान है और कहीं ना कहीं हिंदुस्तान के सामने उन्हें झुकना पड़ा। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah का नाम washington post की उस रिपोर्ट में डलवाना कहीं ना कहीं कनाडा की तरफ से बहुत बड़ी गलती की गई। हालांकि भारत ने कनाडा के राजनयिक जो हैं वो कनाडा वापस भेज दिए और कनाडा ने भी भारत के छह राजनयिक वापस हिंदुस्तान में भेज दिए। तो इन ये जो पूरा घटनाक्रम है उसे ये तो आप साफ समझ सकते हैं कि अब लंबे वक्त तक भारत और कनाडा के जो रिश्ते हैं वो खराब रहने वाले हैं। अगर अगले चुनाव में कनाडा की सरकार बदलती है तब भारत के साथ रिश्ते कुछ बेहतर होते हैं तो आप मान लीजिए, लेकिन अगर ट्रूडो वापस से सरकार में आते हैं, हालांकि जिसकी उम्मीद बेहद कम नजर आ रही है, वैसा होना संभव नहीं है। और भारत और कनाडा के रिश्ते अगर खराब, ये वो खराब ही रहेंगे अगर ट्रूडो वापस आते हैं। इस पर इसका सबसे ज्यादा इफेक्ट उन लोगों पर पड़ेगा जो पढ़ने के लिए, नौकरी करने के लिए भारत से कनाडा जाते हैं, वहां उनके लिए थोड़ी परेशानियों का सबब हो सकता है। बाकी ट्रेड का अगर ट्रेड की अगर बात करें तो भारत कनाडा के साथ बहुत ज्यादा ट्रेड नहीं करता है और रिश्तों रिश्ते खराब होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अब जो पोल खुद के ही मंत्रियों ने कनाडा सरकार की खोली है, उस पर आपकी क्या राय है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। धन्यवाद।